हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sarkari Naukri Daily Post में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत जारी किए गए Official notification के बारे में जानने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जितने भी पोस्ट निकाले गए हैं वो सीधी भर्ती के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है, जिसमें आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना है और ना ही आपको कोई शुल्क पेमेंट करना है। जो भी इच्छुक और पात्र उम्मीदवार होंगे वे ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इन पदों पर आवेदन करने के लिए सीमित समय दिया गया है, आप जितना जल्दी हो सके ऑनलाइन आवेदन जरूर कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, या आप हमारे Telegram Channel join करके वहाँ से भी डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आगे इस वीडियो में बताऊंगा कि कब, कहाँ और कैसे आवेदन करना, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना होगा और कौन कौन एलिजिबल हो सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो की अप टू डेट जानकारियाँ मिलती रहेंगी। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला दुर्ग छत्तीसगढ़ के अंतर्गत 26 जुलाई 2023 को यह नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिसमें तृतीय श्रेणी और चतुर्थ श्रेणी के पदों की सीधी भर्ती के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है, जिसके लिए इच्छुक और पात्र उम्मीदवार ऑनलाइन के माध्यम से ध्यान रखिएगा। इन पदों पर आवेदन करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको ऑनलाइन के माध्यम से करना है, जो कि इनके Official website पर जाकर किया जा सकता है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब आवेदन कब से कर सकते हैं, तो देखिए 27 जुलाई से लेकर 10 अगस्त 2023 तक रखी गई है, तो जितना जल्दी हो सके आवेदन जरूर कर लीजिएगा। अब इनके पोस्ट डिटेल की बात करें तो यहाँ पर देखिए dresser grade 1 के लिए लेवल 4 के आधार पर 19,500 से लेकर बासठ हज़ार रुपये की सैलरी रखी गई है और टोटल यहाँ पर 13 पोस्ट निकाली गई हैं, जो कैटेगरी वाइज अलग अलग बांटा गया है। आप जिस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं यहाँ से देख लीजिएगा। वैसे ही dresser grade 2 के लिए 18,000 से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये की सैलरी रखी गई है, 6 पोस्ट दी गई हैं। OPD attendant की बात करें तो लेवल 1 के आधार पर 15,600 से लेकर उनचास हज़ार चार सौ रुपये की सैलरी दी गई है। वैसे ही भृत्य, आया, स्वीपर और चौकीदार के लिए सेम सैलरी दी गई है। यहाँ पर पोस्ट लेकिन अलग अलग दिया गया है, जैसे कि भृत्य के लिए 8 पोस्ट हैं, भृत्य वार्ड बॉय के लिए 11 पोस्ट हैं, आया के लिए 26 पोस्ट दी गई हैं, स्वीपर के लिए 11 पोस्ट हैं और चौकीदार के लिए 8 पोस्ट हैं। अब इनके शैक्षणिक योग्यताओं की बात करें तो यहाँ पर देखिए dresser grade 1 के लिए 12वीं में विज्ञान संकाय के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए और ऑर्थोपेडिक कम ड्रेसर का पैरामेडिकल प्रशिक्षण भी उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके अलावा पैरामेडिकल काउंसिल से ड्रेसर के रूप में जीवित पंजीयन भी होना चाहिए। वैसे ही dresser grade 2 की बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास मांगा गया है। OPD attendant, भृत्य चतुर्थ श्रेणी और भृत्य वार्ड बॉय, आया, स्वीपर और चौकीदार के लिए सिर्फ और सिर्फ 8वीं पास मांगा गया है। यहाँ पर कुछ नियम और शर्तें दी गई हैं जिसे आपको आवेदन करने से पहले जरूर पढ़ लेना है। अब आवेदक के पास दस्तावेज परीक्षण के समय कौन-कौन से सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए 8वीं, 10वीं, 12वीं अंकसूची, जन्मतिथि सत्यापन के लिए और निर्धारित शैक्षणिक योग्यता के प्रत्येक वर्ष की अंकसूची होनी चाहिए, तकनीकी योग्यता का प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि जिस पोस्ट के लिए जो भी शैक्षणिक योग्यताएं रखी गई हैं उनसे संबंधित दस्तावेज आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा संबंधित काउंसिल से जीवित स्थायी पंजीयन, जीवित रोजगार पंजीयन का प्रमाण पत्र होना चाहिए। जाति, निवास, अगर आप दिव्यांग हैं तो दिव्यांगता प्रमाण पत्र, शासकीय और शासकीय संस्था में कार्यरत हैं तो आपको नियोक्ता द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करना होगा। और आप जितने भी डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे तो उनकी सत्यापन के लिए जब भी आपको बुलाया जाएगा मूल दस्तावेज के अनुसार ही सही होना चाहिए।
और जैसे कि मैंने बताया था, आपको आवेदन इनके Official website पर जाकर करना होगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आप एक से ज़्यादा पदों पर आवेदन करना चाहते हैं, आपको अलग अलग आवेदन फॉर्म भी भरना होगा। अब तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के लिए जो चयन प्रक्रिया रखा गया है, तो उनका अंक निर्धारण कैसे किया जाएगा, तो यहाँ पर देखिए, तृतीय श्रेणी पद क्रमांक एक के लिए शैक्षणिक योग्यताओं का चालीस प्रतिशत अंक रखा गया है, वहीं पर तकनीकी योग्यता का पैंतालीस प्रतिशत अंक रखा गया है, अनुभव का पंद्रह अंक दिया जाएगा और कोविड नाइन्टीन का दस अंक रखा गया है। पद क्रमांक दो की बात करें तो शैक्षणिक योग्यताओं का पचासी प्रतिशत अंक रखा गया है, अनुभव का पंद्रह और कोविड का दस अंक रखा गया है। क्रमांक तीन से लेकर आठ तक का शैक्षणिक योग्यताओं का पचासी प्रतिशत अंक रखा गया है, अनुभव का पंद्रह और बोनस अंक और कोविड नाइन्टीन का बोनस अंक दस अंक रखा गया है। अब इन पदों पर आवेदन करने के लिए कितना एज लिमिट होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए, एक जनवरी 2023 की स्थिति में कम से कम अठारह वर्ष होना चाहिए और अधिकतम पैंतीस वर्ष रखा गया है, जिनमें आरक्षित वर्गों को निम्नानुसार छूट दी गई है, जो सभी को मिलाकर पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आवेदन कैसे करना है। तो इनके Official website पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर के माध्यम से अपना पंजीयन करना होगा, जिसका पंजीयन और पासवर्ड आपके मोबाइल पर प्राप्त होगा, उसी के माध्यम से आपको लॉगिन करना है। लेकिन ये आवेदन करने से पहले आपको इनके द्वारा जो दिशा निर्देश दिए गए हैं उनको अच्छे से पढ़ लेना है, इसके बाद ही आपको आवेदन करना होगा। जब आपका आवेदन सबमिट हो जाएगा तो उसका प्रिंट आउट निकालकर अपना साइन करके फिर से आपको अपलोड करना होगा, तभी पूर्ण माना जाएगा। इन्होंने यहाँ पर साफ साफ दिया हुआ है। अगले स्टेप में आपको हस्ताक्षर आवेदन अपलोड करने के बाद उसके पावती को प्रिंट करके सुरक्षित रखना होगा, जो कि दस्तावेज सत्यापन के समय प्रस्तुत करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने एक पॉइंट दिया हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन भरते समय आपको कोई भी दस्तावेज जमा नहीं करना है, यानी कि कोई भी अपलोड नहीं करना है। जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा उसी के दौरान दस्तावेज परीक्षण किए जाएंगे। और इस जॉब नोटिफिकेशन के पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, या आप हमारे Telegram Channel join करके वहाँ से भी डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं।